ये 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 बात LalKitab ने नहीं बोली। देखो ये क्या है, मैं आपको बताता हूँ, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा किया आपने। अगर सूर्य, अगर अगर पापी ग्रह आएगा कोई दूसरे घर में तो तो चांस है, बट अगर शुक्र आएगा तो चांस मेरे हिसाब से कम है।
बट सर एक एक चीज इसमें ये पूछ रहा था, जैसे इसमें आप सेवन से टू ले रहे हैं, मतलब सिक्स एट, ये सिक्स एट पोर्शन हो गया,
जी
हाँ, षडाष्टक हो गया ना, षडाष्टक हो गया।
षडाष्टक हो गया, तो ये षडाष्टक किसी भी घर से भी हो सकता है।
जी जी, ये षडाष्टक किसी भी घर से हो सकता है, सही बात है, मगर हम, हम सूर्य से ले रहे हैं, सूर्य का
हाँ, सूर्य की, सूर्य की बात कर रहा हूँ सर। समझ लीजिए सूर्य लगन में है, वर्ष कुंडली में, वर्ष कुंडली में सूर्य लगन में आया और अ- अष्टम में, अष्टम में समझ लीजिए गुरु आ गया या मंगल आ गया या कोई भी आ गया, तो ये उस मतलब उस उस वर्ष में वो, उसको उस इंसान का बर्डन लेना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, ठीक है। नहीं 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 नहीं, ये रूल तभी एप्लीकेबल है जब, हाँ ये रूल तभी एप्लीकेबल है।
तो ये ओनली 7th house के लिए। मैं मैं वही कंफर्म होना चाह रहा था आपसे सर कि ये जैसे सिक्स एट का जो कॉम्बिनेशन बन रहा है, तो ये क्या किसी भी हाउस से हो सकता है क्या?
नहीं
मैं यही कंफर्म करना चाह रहा
हो किसी भी सक, किसी भी हाउस से हो सकता है, मगर मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो रूल है, स्पेसिफिकली ये वाला रूल है, <clears throat> ये तब है जब लग्न कुंडली में सूर्य सातवें घर में हो।
हूँ। अच्छा, ये लगन कुंडली में।
पहले घर से कोई कनेक्शन नहीं है इसका। हम पेंडिंग कर्मा कर रहे हैं तो हम सूर्य को हम डिस्कशन कर रहे हैं आज की क्लास में, जब सूर्य छह सात और दस ग्यारह में हो, क्योंकि सूर्य के बैड हाउसेज होते हैं।
अच्छा,
जब क्लास शुरू हुई थी तो एक पीपीटी मैंने दिखाई थी जिसमें मैंने बोला था कि सूर्य के बुरे घर कौन से होते, तो उसमें ये,
हाँ, वो 7th house होते हैं, वो 7th house होते हैं, करेक्ट है।
हाँ हम ये डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है,
मतलब वो ये नेटल कुंडली पे कर रहे हैं।
करेक्ट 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 करेक्ट। मगर इस रूल को आप वर्ष कुंडली में लगा सकते हैं। अगर
हाँ, मैं वही पूछ रहा था सर कि वर्ष कुंडली में अगर लगाते हैं तो ये किसी भी, किसी भी हाउस से इसको कनेक्ट कर सकते हैं क्या?
हम्म
मैं यही पूछना चाह रहा था।
नहीं, मैं फिर एक्सप्लेन करता हूँ, वो फिर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखो नेटल चार्ट में तो सूर्य रहेंगे सातवें घर में ही, मानते हो, वो तो नहीं जाएँगे इधर से उधर। अब अगर है
हाँ, वो तो इधर से जाएँगे। वर्ष कुंडली में अगर, वर्ष कुंडली में अगर समझ लीजिए फर्स्ट हाउस में आ गया
जी,
और एट्थ हाउस में कोई दूसरा प्लेनेट आ गया तो वो क्या काउंटिंग होगा? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं, आप नहीं नहीं, हाँ नहीं नहीं।
करेक्ट, करेक्ट है, बस ठीक है, ठीक है सर।
अच्छा, <clears throat> आ, अमित जी ने पूछा था extra marital affair, it's a good point. तो अगर दूसरे घर में पापी ग्रह आएगा कोई तो तो चांसेस हैं अमित जी। दूसरे घर में शुक्र आएगा तो चांसेस कम है। दूसरे घर में पापी ग्रह आएगा तो बहुत हद तक चांसेस हैं, बहुत हद तक चांसेस हैं। स्पेशली, स्पेशली अगर राहु आए तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं, मतलब 99.9% चांसेस हैं, तो ऐसा हो सकता है। मगर अगर शुक्र दूसरे घर में है तो चांसेस फिर भी मुझे कम लगते हैं, वो वाले होंगे। वो ये चांसेस फिर वो बन सकते हैं कि <clears throat> कि आदमी जो है आ, अपने ही घर में किसी की फाइनेंशियली मदद करने के लिए किसी का खर्चा उठा रहा हो, अपने ही खानदान में, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है।
फैमिली में कोई विधवा होगा, इसका मतलब वेनस नष्ट हो गया होगा।
जी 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 जी
षडाष्टक योग में उसको किल कर देगा, मैंने शुक्र नष्ट हो जाएगा।
जी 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 करेक्ट, यस यस। अब दूसरा रूल इसका ये है, <clears throat> वो सिंपल है कि अगर सूर्य सातवें घर में हो तो बलि का बकरा केतु होता है, तो केतु रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, <clears throat> जॉइंट में प्रॉब्लम, बच्चों को प्रॉब्लम, तो केतु के जो कारकत्व होते हैं Lal Kitab में प्रॉब्लम आना, और इन्फेक्शन होना लोअर एब्डोमेन से नीचे, इस तरीके का, यूरिनरी ट्रैक्ट में प्रॉब्लम होना, ये केतु के कारकत्व हैं, तो वहाँ प्रॉब्लम आ सकती है। और <clears throat> अगर ऐसे बोलते हैं कि जो किसी का सूर्य सातवें घर में देखना हो तो आप दो चीजें उससे पूछ सकते हैं, if he is interested to explain, if he is interested to tell, कि एक तो सॉल्ट ज्यादा खाना और दूसरा बात करते करते थूक ज्यादा बनता हो, तो अगर वो बनता है तो आप उसे बोल सकते हैं कि जब भी आप घर से बाहर निकलें डेली तो थोड़ा सा गुड़ खा के और पानी पी के निकलें। तो <clears throat> ये चेक करने का तरीका Lal Kitab बताती है कि किसी का सूर्य सातवें घर में देखना हो तो दो चीजें चेक करें, एक सॉल्ट वाली चीज पूछें और एक ये वाली चीज पूछें। और
दोनों नहीं, दोनों नहीं है सर तो
दोनों ही नहीं है तो फिर सूर्य को हम आ, मतलब ब्लेम नहीं करेंगे सूर्य भगवान को कि भैया आप इस जातक की कुंडली में प्रॉब्लम का कारक हो, तो फिर कोई और चीज ढूंढोगे ढूंढोगे। और हमेशा <clears throat> मैंने बोला, मैं आपको हमेशा बोल रहा हूँ, जैसे हम जब टीवी का भी डिस्कशन कर रहे थे <clears throat> और एस्थमा कुछ कर रहे थे, मैंने मैं हमेशा मैंने ये देखा है कि कोई एक चीज किसी चीज का वो नहीं करती है, आ, आ, क्या कहते हैं, आ, किसी चीज की रिस्पॉन्सिबल नहीं होती। इवन कोई एक कॉम्बिनेशन भी किसी चीज के लिए कुछ ज्यादा ऐसा रिस्पॉन्स, जब तक कि कोई और प्लेनेट भी और उसको आ, परेशान ना करे, कोई मैलेफिक दृष्टि ना हो, या ट्रांजिट में वो एक्टिवेट, सॉरी हाँ यस, ट्रांजिट में वो एक्टिवेट ना हो जाए वो वाला, तो जनरली वो वरना शांत ही रहते हैं, चाहे कितना भी खराब क्यों ना हो। किसी न किसी थर्ड प्लेनेट की खराबी की वजह से पहले वाला कोई योग खराब मैंने जनरली देखा है वो तभी खराब होता है। तो उसमें हम सूर्य को ब्लेम नहीं करेंगे, कोई और प्लेनेट।
सर ये सही, ये बात सर बिल्कुल सही है सर। किसी भी इंसिडेंट होने के लिए सर एक प्लानट जिम्मेदार नहीं होता है, कई सारे प्लानट इसमें इन्वॉल्व रहते हैं सर, जैसे check and mat.
Correct correct, <clears throat> सही बात है। और मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी आपको एक्टिवेशन मिलेंगे, जितने एक्टिवेशन मिलेंगे, एक ट्रांजिट की टेक्निक होती है जिसमें आप जो है आ, मतलब आप एक सर्टन इवेंट निकाल सकते हैं ट्रांजिट में। जनरली आप देखेंगे तो ट्रांजिट में इवेंट ट्रिगर होते हैं जनरली, यानी कि अगर किसी का एक्सीडेंट हो रहा है तो आप देखेंगे कि अंगारक योग है, जीवन भर तो उसे कुछ नहीं हुआ, बट सर मतलब जीवन भर मान लो कि मान लो उम्र के तीस साल तक कुछ नहीं हुआ या पच्चीस साल तक, मगर एक सर्टन एज में ही आके क्यों हुआ, एक सर्टन पॉइंट पे ही आके क्यों हुआ, क्योंकि कुछ ट्रांजिट में ये योग एक्टिव हो जाते हैं, जिसको हम कहते हैं भाई सूर्य।
ट्रिगर ट्रिगर होगा।
हाँ जी, हाँ करेक्ट।
ट्रिगर होगा सर ट्रिगर।
इसलिए कोई, इसलिए हम, इसलिए हमको ना कोई मतलब ब्लेम नहीं करना चाहिए किसी एक प्लेनेट को कि ये ऐसा वैसा है। ऑब्वियसली कारकत्व है, वो परेशान कर सकता है, मगर हम क्लाइंट को हिदायत दे सकते हैं ऐसा ना करें, इन चीज़ों में नहीं करें, इन चीज़ों से बचें, अवॉइड करें, क्योंकि आगे ऐसा हो सकता है। क्योंकि हम तो, हम तो एस्ट्रोलॉजर, हम तो फ्यूचर देख लेते हैं, तो हमको पता तो होता ही है कि हमारा, हाँ, हमको आगे आने वाले इवेंट तो दिखते ही हैं, तो हम, हमारा काम ही होता है क्लाइंट को आगाह करना, बताना कि ये चीज़ अवॉइड करें और ये, ये रेमेडी करें। <clears throat> अच्छा, अ, ऐसे जातक को चौंतीस साल के बाद बताते हैं कि वो फ्लरिश करता है, जो कि एक मरकरी की एज भी है, क्योंकि हमेशा सूर्य को ना बुध की कहीं ना कहीं मदद की जरूरत होती है। जैसा मैं पहले भी डिस्कशन कर रहा था कि बुध के लिए घर में प्लांट में बता रहा था या दुर्गा सप्तशती की पूजा या पाठ बता रहा था, सूर्य को बहुत जरूरत होती है मरकरी की। हमेशा याद रखना कि सूर्य के उपाय में मरकरी की हेल्प आप क्लाइंट को जरूर देना। सूर्य के उपाय में मरकरी की कोई ना कोई रेमेडी जरूर देना। जैसे कि आप बोलें कि अपने जब भी आपके घर में आपकी सिस्टर आए, जब भी आए, तो आप उनको हमेशा बिना गिफ्ट के बाहर ना मतलब जाने दें, वो कुछ ना कुछ गिफ्ट जरूर दें। जब अपनी बहन के यहाँ जाएं तो भी दें, ऐसी सेम बुआ के यहाँ जाएं तो भी ऐसा करें। तो मरकरी की मदद जरूर लें, बुध ग्रह की मदद जरूर लें सूर्य को अच्छा करने के लिए। सूर्य को बुध की मदद बहुत चाहिए होती है एज पर Lal Kitab. वहां पर मतलब मरकरी की इंपॉर्टेंस बहुत मानी जाती है Lal Kitab में, और सूर्य के कॉन्टेक्स्ट में बहुत मानी जाती है। सूर्य को मदद देने के लिए बुध की मदद बहुत चाहिए होती है। अच्छा, <clears throat> अगर सूर्य नेक है तो नेटिव यानी जातक और उसके इन लॉज का एसोसिएशन गवर्नमेंट के साथ होता है। यानी अगर सूर्य सातवें घर में है और यहाँ वो अच्छा है तो आप चेक कर लीजिए कि जातक या जातक के घर में किसी की इन लॉज में गवर्नमेंट जॉब है, तो ये एक सन अच्छा इंडिकेशन है। और अगर सातवें घर का जो सन है बहुत ज़्यादा डोनेशन में है, बहुत डोनेश डोनेट करते हैं, तो ये भी एक अच्छे सन की निशानी है, अच्छे सूर्य की निशानी है। और शुक्र को बोलते हैं कि किस्मत को जगाने वाला ग्रह है, क्योंकि अब जब सूर्य जो है सातवें घर में है, जो कि शुक्र की जमीन है, तो ये शुरुआत में मैंने क्वेश्चन कुछ आज हमारा चला आधा घंटा डिस्कशन सुरेंद्र जी से और सुनीता जी से, <clears throat> तो जिसमें मैं इनसे मैंने पूछा सुरेंद्र जी से कि भाई शुक्र की जमीन कौन सी है, तो सातवां घर है जहाँ पे सूर्य अगर है तो शुक्र यहाँ पे क्या होता है कि किस्मत भी जगा सकता है उस जातक की। तो बोला जाता है कि अगर ऐसे जातक की वाइफ मतलब बहुत ज़्यादा जैसे बोलते हैं कि धार्मिक है और मतलब जैसे बोलते हैं कि बहुत दान करने वाली ऐसी लेडी है तो ऐसे जातक की किस्मत जाग जाती है। अगर शुक्र जो है, यानी कि ऐसे जातक की क्लाइंट जो जातक है उनकी वाइफ जो है इस नेचर की है तो किस्मत उसकी जाग सकती है उस जातक की। VarshPhal में <clears throat> जो ग्रामर है, अगर सातवें घर में सूर्य होता है तो कहते हैं गुरु मंगल उस घर से भागे, शुक्र रहे ना चंद्र जागे, पापी ग्रह भी गिने अभागे, मिली मदद बुध सब हैं आगे, ना धन रहे धनाड़ हो, ना गुल हो रहे गुलजार हो, सब मालो माल जान बर्बाद हो, गर बुध का ना साथ हो। तो आप देखेंगे दूसरी लाइन और चौथी लाइन में बुध को कितना इसमें इंपॉर्टेंस दिया गया है। मतलब बुध की इसमें बहुत बहुत मदद बताई गई है कि आप बुध की मदद लें और सूर्य सातवें घर का परेशान नहीं करेगा, आप बुध की मदद लें। किसी की बहन नहीं है, बुआ नहीं है, तो खूब डेली वो दुर्गा सप्तशती का पाठ करें तो सूर्य अच्छा हो जाएगा। गुरु मंगल उस घर से भागे, मतलब कि गुरु मंगल यानी कि पितरों का भी उसे साथ नहीं मिलता, उसे अपने एंसेस्टर्स का साथ नहीं मिलता। मंगल मतलब भाई और मित्रों का साथ नहीं मिलता, यानी उस घर से भागे, यानी कि ये मदद नहीं करते। शुक्र ना रहे ना चंद्र, ना चंद्र जाके, शुक्र मतलब वाइफ से भी रिलेशनशिप अच्छे नहीं रहते, या फिर शादी में दिक्कत, या इस तरीके जो शुक्र से रिलेटेड चीजें हैं। और मदर यानी माँ को भी प्रॉब्लम, ना चंद्र जागे। <clears throat> तो इसका मतलब ये है। तो कहने का मतलब ये कि सातवें घर का जो सूर्य है, कंडीशन देखें आप, जो जो मैंने बताई, अच्छा है तो तो फिर तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। और अगर आपको लग रहा है कि सातवें घर के सूर्य के सिम्टम्स अच्छे नहीं है, चाहे वो कुछ भी है, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब है, हमारे रिलेशनशिप है बॉस के साथ, हमारे कॉन्ट्रैक्ट, हमारे जितने भी आ, क्या बोलते हैं टेंडर्स हैं, कुछ भी हैं, और हमारे पिता से संबंध कैसे हैं, यानी जातक से ही पूछेंगे आप जब कंसल्टेशन करेंगे तो ये ये क्वेश्चन पूछ के आपको ये तो इस बात का अंदाजा रहेगा कि भाई मैं जो रेमेडी दूं, मैं इतनी सारी ना दे दूं उसे कि वो भी परेशान हो जाए। तो आपको पता चलेगा मुझे सूर्य की रेमेडी देनी ही नहीं है, मुझे तो किसी और प्लेनेट की देनी है। ये तो सब अच्छा बता रहे हैं ना, तो इनको ना तो इनको कोई नमक खाने की ज्यादा आदत है और ना इनके कोई रिलेशनशिप इनके फादर से खराब है। तो आप कुछ और दे दीजिए, आप आप वास्तु पकड़ सकते हैं उसके अंदर, वो दे सकते हैं, बहुत कुछ दिया जा सकता है।
अब इसमें लिखा है कि अगर बुध नौवें घर में हो, <clears throat> यानी कि VarshPhal में बुध नौवें घर में आ जाए तो वो साल थोड़ा खराब बताया है संतान के लिए। और अगर VarshPhal में फ़र्स्ट हाउस एम्प्टी हो, लग्न जो है एम्प्टी हो, तो बताया कि उसको, उसका जो फेट होता है यानी कि भाग्य, वो थोड़ा अप्स एंड डाउन चलते हैं। तो दो कंडीशन बताई, या तो वो उनतीसवें साल के बाद अच्छा राइज करेगा, और अगर उनतीसवें साल के बाद भी नहीं किया तो इकतालीसवें साल के बाद राइज करेगा, ऐसा जातक। अगर लग्न खाली है, तीसरा रूल, अगर Seventh house, अगर लग्न खाली होता है तो obviously seventh house sleeping condition में होता है, क्योंकि पहले घर से कोई प्लेनेट देख ही नहीं रहा होता। तो जब Seventh house स्लीपिंग कंडीशन में होगा तो ये बताया गया इसमें कि जब भी मंगल, मंगल या कोई भी लगन का प्लेनेट जो आठवें घर में था वो दूसरे घर में आ जाए तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। यानी कि थोड़ा मैं आसान करता हूं इसको, अगर किसी की लगन कुंडली में सूर्य सातवें घर में है और लग्न खाली है तो इस, इस घर को जगाने के लिए, इस घर को जगाने के लिए एक तो तरीका ये है कि <clears throat> हम वेट करें, यानी कि उस कंडीशन का, और हम बताएँ कि भाई तुम्हारे इस साल इस VarshPhal कुंडली में मंगल दूसरे घर में आएगा, या आठवें घर का जो प्लेनेट है लगन कुंडली में वो कोई भी हो सकता है, उसकी जातक की कुंडली में कोई भी हो सकता है, मैलेफिक बेनिफिक। <clears throat> तो जब वो दूसरे घर में आएगा तो बोला है कि वो एक्टिव हो जाएगा। यानी कि हो सकता है उसके जातक की जब शादी नहीं हो रही है तो उस, उस साल उसके शादी बन जाए, जब दूसरे घर में ये प्लेनेट आए मंगल या आठवें घर का प्लेनेट, या शादी हो चुकी हो चुकी है मगर वो बिजनेस को लेके प्रॉब्लम है तो उसके बिजनेस चल जाए उसका। तो यहाँ पे सातवें घर से ये इसका कहना है। अगर सूर्य बुरा है तो ये बताया है कि जो जातक है उनके बच्चों को साइकोलॉजिकल इश्यूज हो सकते हैं, मतलब डेफ एंड डम हो सकते हैं, कोई ना कोई ऐसी बहुत ज्यादा पीड़ा हो सकती है। अगर सूर्य सातवें घर का बुरा है तो, तो आप बता सकते हैं कि भाई, मतलब पूछ लीजिए, क्लाइंट खुद बता रहा है तो आपको पता चलेगा कि जो सूर्य है सातवें घर का अच्छा नहीं है। और अगर सूर्य बुरा है तो एक कंडीशन और बताइए कि जो जातक है उनकी वाइफ को क्या करना चाहिए, शगुन के तौर पर अपने घर से कुछ ना कुछ लेके आना चाहिए। तो क्या, क्या बताया, स्पेशली मैंने एक डैश लगा के लिखा है कि सिस्टर्स फैमिली, तो यहाँ पे ये भी बुद्ध की मदद बताई गई है कि कुछ ना कुछ वो शगुन के तौर पर अगर होगा, अगर वो लेके आए तो अच्छा ही है, चाहे भले ही ग्यारह रुपए लेके आए या कुछ मिठाई लेके आए, मतलब बहन के द्वारा कोई चीज लेके आए, ये मतलब है। यहाँ पे डाउरी से रिलेटेड रिलेशन नहीं है, यहाँ पे मतलब ये शगुन के तौर पर कुछ भी अगर उनकी सिस्टर दें तो लेके आना चाहिए उनको घर में और वो अपने लॉकर में रख देना चाहिए। एक रूल VarshPhal का ये कि अगर लग्न में पापी ग्रह आ जाए <clears throat> ये आप नेटिव में भी नेटल चार्ट में भी लगा सकते हैं उस जातक की कुंडली में कि अगर सूर्य सातवें घर में है और लगन में कोई पापी ग्रह आ जाए तो उनको स्ट्रगल करना पड़ता है जातक को चौंतीस साल की उम्र तक। और अगर आपको दिख रहा है कि फ़र्स्ट हाउस खाली है लग्न कुंडली में और सेवेंथ हाउस में सूर्य है तो आ, अगर ऐसे जातक की कुंडली में पापी ग्रह कोई फ़र्स्ट हाउस में आ जाए तो उस साल वो साल उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है उसके करियर में उसकी जॉब में बिज़नेस में थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है। अगर कोई पॉलिटिशियन है तो उनको हो सकता है उनके मतलब क्योंकि वो पहला घर जो होता है आ, पहले घर को अमित जी क्या बोलते हैं? सिंहासन में को वर्ड याद नहीं आ रहा क्या बोलते हैं? आपको पता होगा। आ, पहले घर को LalKitab में तो
याद नहीं आ रहा सर।
तख्त बोलते हैं।
तख्त बोलते हैं यस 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 कहीं ना कहीं पॉलिटिशियन है तो अगर वो आपसे कंसल्टेशन लेने आ रहे हैं तो आप उनको बोलिए कि सर इस साल आप पर्चा फ़ाइल करेंगे या टिकट लेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। और अगर ये साल अवॉइड हो जाए या कैसे भी निकल जाए जो मैं आपको रेमेडी दे रहा हूँ तो निकल जाए तो फिर तो मतलब भगवान हेल्प करे तो कहीं ना कहीं आप बता सकते हैं क्योंकि पहला घर इंपॉर्टेंट होता है। तो आप अपना देखिए कि क्लाइंट किस तरीके का है। आपने देखा पॉलिटिशियन है तो बता दीजिए प्रिकॉशन कुछ बता सकते हैं कि भाई ये करें या नहीं करें, ये साल अच्छा होगा नहीं होगा तो बता सकते हैं। आखिरी रूल ये कि अगर सूर्य सातवें घर में हो, इसमें रूल ये कहता है कि अच्छा इसमें रूल थोड़ा सा ऐसा है। मान लीजिए किसी के घर में बच्चा हुआ और उनके साथ उस बच्चे की कुंडली में सातवें घर में सूर्य है तो जैसे ही वो बच्चा बोलना शुरू करेगा दो तीन साल बाद, चार साल बाद मान लीजिए जैसा भी बच्चे को सिखाया गया है तो वो बोलना जब शुरू करेगा तो बोला है कि उसकी बुआ को या पेरेंट्स को कुछ फाइनेंशियल ट्रबल्स आ सकती हैं या हेल्थ इश्यूज़ आ सकते हैं। तो बोलना मतलब क्योंकि बोलना खुद एक मरकरी का कारक होता है मतलब बोलना जो माना जाता है वो बुध ग्रह से देखा जाता है। बुआ एक खुद बुध ग्रह को रिप्रेजेंट करती हैं तो।